Hello students, are you okay and doing practice of drawing? I think all of you must doing it at your home. Today I am going to how to color sweet home. Page number 5, sweet home, use crayons to color the picture as indicate, जैसा कि आप लोगों के बुक में दिया गया है कि sweet home का जो picture है, उसमें indicate किया हुआ है कि कौन सा color किस जगा यूज करना है. तो उसके लिए मैं अपने drawing copy में इस picture को draw करके रखी हुई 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 और आप लोगों के लिए मैं यहां color करके आपको बता रही हुँ कि कौन से color किस जगा लगाना है. ऐसे यहां book में भी दिया हुआ है, फिर भी मैं आप लोग को यहां color करके दिखा रही हुँ. आप लोग भी इसी तरह से color करेंगे. अब जैसे यहां roof में brown color दिया हुआ है, तो मैंने इसे brown color से fill up किया है, और जैसे brown color को fill up करेंगे, तो इसमें एक चीज़ ध्यान देना है, जब भी मैं color करती हूँ, या आप लोग color करेंगे, सभी लोग इस चीज़ के लिए ध्यान देंगे, कि इसका direction एक तरफ से हो, जैसे कि माल लोग जिससे line का जिस तरह से direction किया गया है, उसी तरह से मेरा movement भी hand का movement जो color करते हैं, उस वक्त उसी direction में होना चाहिए, नहीं नहीं तो कभी कभी उपर से कभी नीचे से ऐसा नहीं करना है, सिर्फ एक direction में करेंगे, और उसके बाद यहाँ पर मैंने yellow color का use किया है, जैसा कि आपके book में दिया गया है, जहाँ yellow color है, yellow color, मैं यहाँ orange color लगा रहीं, तो आप लोग देख रहे होंगे, कि यह line का direction किस तरह से गया है, इस shape sheet में line बना हुआ है, उसी तरह से sheet से, मैं यहाँ अपने color को भी करने का तरीका दिखा रहे हैं, आप लोग को केसी तरह से color करेंगे, और यहाँ पर जैसे कि oval shape में, यहाँ red color किया हुआ है, जो रोसंदान है, ventilator जिसको हम लोग बोलते हैं, उसमें red color का use किया गया है, तो इस तरह से round shape में तो बस इसको ऐसे गोल गोल ही घुमाएंगे, इस तरह से अब जैसे वाल है इसका, तो वाल में red color डाला गया है, तो red color को मैं इस तरह से color कर रही हूँ, यहाँ पर wax crayons लिखा हुआ है, crayons, तो crayons color का यह यूज कर रही हूँ, जिसके पास pencil होगा, pencil color का भी यूज कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं की नहीं यूज कर सकते हैं, लेकिन book में crayons ही लिखा गया है, तो मैं यहाँ crayons ही कर रही हूँ, नहीं में blue color, तो यह blue color का वाल है, तो मैं blue color लगा रही हूँ इसमें, इस तरह से सामने के वाल में blue color का यूज किया गया है, और मैं भी blue color का ही यूज की हूँ, आप लोग भी अपने book में जैसा indicate किया गया है, उसी तरह से इसको color करेंगे, जैसे यहाँ blue color है, तो blue color, यहाँ red, और फिर gate में orange है, यहाँ दोनों में, तो orange करेंगे, यहाँ फिर purple है, तो इसी तरह से ध्यान से आप सारे color का यूज करेंगे, सामने का ground है, तो उस ground में green color का यूज करना है, वहाँ green color जैसे round में घासवास निकल जाता है, तो उसी को दिखाना है green, थोड़ा सा पाट सामने का, तो वो green color से किया हुआ है, मैं भी यहाँ green color करके आप लोगों को दिखा रही हूँ, देखेंगे कैसे किया हुआ है, इस तरह से सारे बचे अपने बुक में color करेंगे, जैसा मैं बताई हूँ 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 और कोई भी बचे इधर उधर नहीं करेंगे, और बुक में बनाने के बाद आप लोग कोशिस करेंगे कि अपने copy में भी इसको practice करें, that's all, thank you.